वेल्कम बैक टोर्ट चानल, डियर इस्ट्वेंट, मैं देवंदर आपका चानल दावल लाइन बस्ता में चवायत करता हूँ इस्ट्वेंट आज की वीडियो में हम राष्टिय सेवा युजना याने एनसेस के कुछ महत्वपून प्रेशनों को हम सॉल्व करेंगे जो की B और C certificate की प्रेशा के लिए बहुत मैत्वपून होने वाले तो आप वीडियो को end तक बने रहेंगे, वीडियो को बिल्कुल भी skip नहीं करेंगे तो चलिए सुरू करेंगे यह रहा हमारा पहला question, coronavirus 2019 का पहला case कहां सामने है हमारा पहला option है, चीन में, अमेरिका में, इटली में, यह इस्पैन में तो इसका जो right answer है, A, चीन में question 2 है, आरोग्य सेतु है, यानि जो यह आरोग्य सेतु है, यह क्या है तो हमारा option है, COVID-19 tracking mobile application, आरोग्य वर्दक दवा, एक फूल का नाम, उप्रुक्त में से कोई नहीं तो इसका जो right answer है, वो है A, COVID-19 tracking mobile application तो इसका right answer A, और इसका भी A, आप note भी करते रहेंगे question 3 है, coronavirus का सीधा प्रभाव मान और शरीर पे कहां पड़ता है हमारा option है, स्वाजन तंत्र, पाचन तंत्र, अंतर स्रावी तंत्र, यह तंत्र का तंत्र तो इसका right answer है, वो है A, स्वाजन तंत्र पे question 4, जानवरों के माध्यम से होने वाले बिशान जनित रोग हैं 爍पशन है श्यंपलू, यह भी जानवरों से होता है, और विशान जनित है, इबोला यह भी जानवरों से होता है यह तीनों जो रोग हैं यह जानवरों से फैलते हैं चल् है question 5 देख लेके इसमें इससे पहले हम question number 5 देखें अगर आप हमारी चैनल पे नए हैं और अभी तक भी आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को आउचे subscribe करें वीडियो को like करें अपने दोस्तों के साथ भी share करें जो subscribe button है इसमें आपकी screen पे visual है इसमें इससे पहले भी हम बहुत सारे जो NSS के बहुत सारे questions को हम solve कर चुके हैं उन सबका link में discussion में दे रहा हूँ आप वहाँ से भी देख सकते हैं वो playlist के रूप में हैं आप वहाँ से भी देख सकते हैं तो चलिए question number 5 देख लेते हैं 206 संगठन याने WHO द्वारा coronavirus 2019 के संक्रमणकान क्या नाम दिया गया था तो इससे हम सभी लोग बहुत अच्छे से परिचित हैं तो इसका ये क्या है A. COVID-19 question number 6 उत्राखण में red ribbon club का लक्षे क्या है जो उत्राखण में जो red ribbon club है उसका लक्षे क्या है तो हमाँ पॉप से ने राजिय को एड से मुक्त बनाना ये भी बिलकुल है राजिय में स्वैस्चक रगदान को सत परस्यत करना ये भी है यूआउं को स्वास्तिके परति जाग कर लेंगे जो आपकी NSS की diary है उसमें भी आप नोट कर सकते हैं question 7 HIV है HIV क्या है एक बिसाण इसका right answer है एक बिसाण हो है है ठीके question 8 राष्ट्या बन नीति की अनुसार कितने परसेंट भूभाग पर बन होना चीए तो हमारप option है 33 परसेंट 35 परसेंट 40 परसेंट या 27 परसें परसेंट बन होने चीए किसी भी राजिये या देश में ठीक है चलिए question 9 देख लेते हैं विश्वप्रयावन दिवस 2020 का मुख्यविस है यानि इसकी theme क्या थी जो विश्वप्रयावन दिवस 2020 था इसकी theme क्या थी हमारप option है y परतोषण b है 7 billion लोक one planet consume with care c है raise your voice not the sea और d है जैव विवित्ता तो इसका जो right answer है d जैव विवित्ता ठीक है आप note करते रहेंगे question 10 है चिपको आंदूलन के पीछे मुक्य उदिश्य क्या था यानि जो चिपको आंदूलन था उसके पीछे मुक्य उदिश्य क्या था बने जिवों की सुरक्षा जल्द तो आप comment section बताएंगे कि इसके प्रणाता कौन थे ये कहां से शुरूआ था किस जिल्ले से शुरूआ था आप इसको comment section बताएंगे अगर नहीं पता है तो आप वहां पूचेंगे मैं वहां भी इसका answer दोंगा ठीके चले question 11 देख लेते हैं राष्टिय बन्नी जीव बोर् होते हैं हमारे पाप्सन है राष्टपती उपराष्टपती प्रधान मंत्री और प्रयावन मंत्री तो 11 का जुराइट आपसर है वह है C प्रधान मंत्री होते हैं ठीके हमारे पाप्सन थे राष्टपती उपराष्टपती प्रधान मंत्री और प्रयावन मंत्री तो इसका जो राइट आंसर है, वो है C, प्रतान मंत्री, ठीक है? Q12, Carbon Dioxide, Carbon Dioxide, Sulphur Dioxide, Carbon Monoxide, के द्वारा कौन सब परतोषण होता है? यानि, जो ये तीन गैसे हैं, हानिकाराग गैसे हैं, इनके द्वारा कौन सब परतोषण होता है? तुमारे पाफसेन है जलपरदोषण, वाई परदोषण, ध्वानी परदोषण, उप्रोक्ष सबी 10 जो राइट आंसर है वो है B, वाई परदोषण चुंकि यह गैस है, ठीके और गैस थो Y में ही फ्ैलनेगी तो इसका जुराइट आंसर है वो है Y पर दूसरा ठीक है इसका C और इसका B आप जैस जैस मैं बता रहा हूँ आप नोट भी करते जाएंगे चलिए question number 13 देख लेते हैं पॉलिथीन का निर्माण है याने पॉलिथीन का निर्माण किस से होता है एथलिन का बहुली करण, ओक्सी करण, अपचैन यो प्रोक्षबी तो इसका जुराइट आंसर है A, एथलिन का बहुली करण question 14 बाल सराम एक मुख्य सामजी बुराई है इस सामजी बुराई का कारण क्या है याने इसका जो बाल सराम है इसका कारण क्या है ठीके तो हमारे पाउप्शन है अत्य देख निर्थन्ता ये भी कारण है अनेश्चित आजीव का ये भी कारण है निम्निस्त्रिय जिवन सैली ये भी कारण है याने इसका जो राइट आंचर है वो है D ठीके 13 का A और 14 का D चले Q15 देख लेते हैं Q15 है इसपर्स गंगा दिवस मनाय जाता है काम मनाय जाता है हमारे पाउप्शन है एक दिसंबर 17 दिसंबर 12 जन्वरी ये 30 जन्वरी तो इसका जो राइट आंचर है वो है B 17 दिसंबर को Q16 इसपर्स गंगा अभियान का मुख्या उदेश्या है याने जो ये अभियान चला इसका उदेश्या क्या है तो हमारे पाउप्शन है गंगा को प्रतोष्ण मुक्त करना ये भी इसका उदेश्या है गंगा की अविरलता को बनाई रखना ये भी इसका उदेश्या है नद तो इसका जो राइट आंसर है वो है A क्वेशन 18 अंतराष्टी आपदा न्यूनी करन दिवस मनाय जाता है अप्शन है 23 नॉवंबर, 13 ओक्टोबर, 13 डिसंबर या 13 सेप्टमबर तो 18 का जो राइट आंसर है वो है B 13 ओक्टोबर को मनाय जाता है ठीक है इसका राइट आंसर A और इसका राइट आंसर B आप नोट करते नहींगे चलिए क्वेशन नंबर हम 19 देख लेते हैं राष्टी आपदा परबंदन संस्तान इस्तित है यानि ये संस्तान कहां इस्तित है मुमई में, दिल्ली में, धहरदुन में ये धर्मसाला में तो 19 का जो राइट आंसर है वो है B दिल्ली में इस्तित है क्वेशन आप 20 किस पंच पर स्योजना में माना और संसादन के विकास को प्रात्मिकता दी गई थी तो 18, 17, 10 ये 11 तो 20 का जो राइट आंसर है वो है A आठवी पंच पर स्योजना में ठीके जली क्वेशन नमर हम 21 देख लेते है आपदा परवन्दन का मुख्य उदेश्य है यानि आपदा परवन्दन का मुख्य उदेश्य क्या है तो A देख लेते है देश को आपदा परवन्दन बनाना ये भी इसका उदेश्य है जन जिवन की हानी को काम करना ये भी इसका उदेश्य है संपत्ति के नुकसान को काम करना ये भी उदेश्य है याने इसका जो राइट आंसर है वो है D ठीक है 21 का जो राइट आंचर है वो है D question 22 नहरो युवा केंदर संगठन के कार्यकर्मों के संचालन है तो गठित सलाकार समीति के अध्यक्स होते हैं जिला अधिकारी जिला युवा समनेक उपने दिशक नहरो युवा के अंदर संगठन या जिला खेल अधिकारी तो 22 का जो राइट आंचर है वो है जिला अधिकारी इसके अध्यक्स होते हैं जो सलाकार समीति हो नहरो युवा के अध्यक्स जिला अधिकारी होते हैं ठीक है चले कोईस्न नमर 23 देख लेते हैं भारत की अंतिम पंचवर्ष उजणा थी याने कौन ची थी हमारा आप ऑप्शन है दसवी ग्यारवी बारवी और तेरवी तो हमारा राइट ऑप्शन है सी बारवी बारवी इसका राइट ऑप्शन है इस तो आपने अगर आपको प पहली पंचवर्ष उजणा कहां से चाहां तक चली दूसरी कहां तक चली और बारवी कहां थी याने एक से लेकर बारवी तक कौन सी पंचवर्ष उजणा कब शुरू ही और कब समाप्ट ही तो मैंने इसके लिए एक separate वीडियो बना रखा है मैं उसका link discussion में दे रहा हूँ आप वहां से भी देख सकते हैं जो playlist है उसमें ही इसका वीडियो भी समलित है चली question number 24 दिख लेते हैं राष्टिय सिवय उजणा के अंतरगत आईजित की जाने वाली गतिविद्यों में समलित नहीं है तो नसा उन्मिलन को प्रुचान ये समलित है साक्चरता को प्रुचान ये भी समलित है दहिज प्रुचान ये समलित नहीं है ठीके तो इसका जो राइट आँशर है वो है D क्योंकि इसमें लिखाने समलित नहीं है ठीके तो D इसका राइट आँशर है इसका C और इसका D राइट आँशर है चली question number 25 देख लेते हैं अंतर राष्टिय महला दिवस मनाय जाता है उमारे पॉप्चन है 8 मार्च को 7 अप्रेल को 5 जून को 8 सितंबर को तो इसका जुराइट आँशर है वो है 8 मार्च को अंतर राष्टिय महला दिवस मनाय जाता है question number 26 भारा सरकार नहीं स्वामी विवकानांद के जन्म दिवस याने उनका जन्म दिवस का होता है स्वामी जी का जन्म दिवस 12 जन्म दिवस को राष्टिय महला दिवस किस वर्स गोशित किया याने किस वर्स वर्स विवकानांद जी का जो जन्म दिन था उसको राष्टिय म दिवा दिवस के रूप में घुशित क्या तो 26 का जुराइट आंसर है वो है ए सन 1984 में ठीक है चलिए क्वेशन नमर हम 27 देखते हैं राष्ट्य शिवायोजना के अंतरगात राष्ट्य एकता सिविर के आईजन का उदेश्या है याने जो ये सिविर है इसका उदेश्या क्या तो हमार पॉपशन है भारत की समर्थे सांस्कृतिक बिवित दकसे उगरत कराना ये भी इसका उदेश्या है बिवित शांस्क्रतियों के इत्यास राष्ट को एक ईकर संगल क्यंद एसका राइइड ऐसका राइट आसर है ठीक है डिआ ऐसका रायाइट आंसर है उसकाà आईजन इस तल कहा था यानि इसका आईजन कहा क्या क्या माई पॉपसन है दिली, एहमदबाद, लखनो ये कुल करता तो 28 का जुराइट आचार है वो है C, लखनो में इसका आईजन क्या क्या था, ठीक है Q29 देख लेता है इससे पहले हम Q29 देखें अगर आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, और वीडियो को लाइक और शेयर करें, ठीक है, जिससे मुझे दिवास में प्रेड होती है उसमें कितने स्वेम से मैक्सिमम प्रतिभाग कर सकते हैं तुमार पॉप्शन है 50, 200, 250, 300 तो 29 का जो राइट आंसर है वो है B 200, 200 ओके 20 इसका राइट आंसर है Q.30 तराष्टिय युवा निती, 2014 में किस आई वर को युवा की प्रिभासा के अंदर गदर रग आ है यानि किसको युवा कह सकते हम 10-19 वर्ष को या इस आ युवर को, ये 13-24 के आई वर को, 15-29 के आई वर को, ये 16-32 के आई वर को तो 30 गार जो राइट आंशर है वो है C 15 से 29 आईवर के को युवा हम कह सकते हैं किसके अनुसार राष्ट्य युवा निती 2014 के अनुसार ठीक है Question 31 राष्ट्य युवा ससकती करांकारे करम के तहट चलने वाली यूजना है तो हमार पास option है नहरो युवा केंद संगतर युवी बिलकुस सही राष्ट्य युवा वाहनी युवी सही युवा चात्रावास युवी सही तो D इसका राइट आंशर है ठीक है Question 32 राष्ट्य मद्दाता दिवस किस स्तिति को मनाय जाता है हमार पास option है 20 अगस्ट 25 जैन्वरी 1 जैन्वरी 26 जैन्वरी तो इसका जुराइट आंशर वो है B 25 जैन्वरी को राष्ट्य मद्दाता दिवस मनाय जाता है Question 33 निम्नांकित मैं से कौन्चा कारेकरम भारत सरकार के युवा कल्यानन एँम खेल मंत्र आले द्वारा नहीं चलाए जाता है ठीके इसमें जो option है वो नहीं लिखा गया है यह नहीं लिखा गया है कि चलाना है तो हमार पा option है राष्ट्य कलाम होचा मेगा सिवीर राष्ट्य एकता सिवीर राष्ट्य यूआ मोचा तो राष्टिया युवा महुचाव भी चला जाता है, राष्टिया एकता सिवर भी चला जाता है, मेगा सिवर भी चला जाता है, शिर्प राष्टिया कला महुचाव नहीं चला जाता है, तो ये इसका राइट आंचार है, ठीके? Q34, मुख्य निर्वाचन आयक्त एवं अन्य आयक्तों की न्युक्ति की जाती है याने जो निर्वाचन आयक्त और अन्य आयक्तों की न्युक्ति कौन करता है राश्पति के द्वारा, प्रधन मंत्री के द्वारा, संसत के द्वारा, ये उपराश्पति के द्वारा तो 34 का जो राइट आंसर है वो है A, राश्पति के द्वार, ठीक है, A इसका राइट आंसर, इसका भी राइट आंसर A है, ठीक है, आप नोट भी करते रहेंगे, चले, question 35 देख लेते हैं, question 35 है, भारत निर्वाचन आइक में, आइक्तों की संक्या कितनी है, तो मैं अप्शन ह एक मुख्य निर्वाचन आइक्त और दो आइक्त, एक मुख्य निर्वाचन आइक्त और एक आइक्त, किवल दो आइक्त, किवल एक आइक्त, तो इसका जो राइट आंसर है वो है A, एक मुख्य निर्वाचन आइक्त हैं, और दो आइक्त हैं, याने टूटल संक्या तीन है ठीक है? Q. 36 उत्राखन में भू इसकलाण के मुख्यकारक है तो भू इसकलाण के मुख्यकारक क्या है इसमें? हमार पॉप्सन है अत्यदिक लंबे समय तक वर्षा तीब्रहिम गलाव जले स्तर में परिवर्थन ये उप्रोक्ट सभी तो 36 का जो राइट आंचर है याने इसमें हम देख रहते हैं कि ये भी है अत्यदिक लंबे समय तक वर्षा ये भी एक कारण है तीब्रहिम गलाव ये भी एक कारण है जल स्तर में परिवर्थन ये उप्रोक्ट सभी इसका राइट आंचर होगा ठीके इसका जो राइट आंचर होगा वो है D आप नोट करते रहेंगे चले क्वेशन में 37 देख लेते हैं मन्दाता सद्यापित पेपर आउडिट ट्रेल याने बीबी पी एटी परिणाली को किस वर्ष लोग सभा चुनाव से लागो किया गया मारब ऑप्शन है 1999, 2014, 2019 या 2009 तो इसका जो राइट आंचर है वो है C, 2019 से क्वेशना 38 राष्टे सिवय युजना को जारी रखने के लिए भाराज सरकार द्वारा राष्टे सिवय युजना का पुरन रिक्षन कराए गया हमरा अप्शन है 1986, 1987, 1984 या 1992 तो इसका जो राइट आंचर वो है C, 1984 में इसका पुरन रिक्षन कराए गया था ठीक है आप नोट भी करते रहेंगे Q39 है चात्रों का पहला करतब यौ होना चीए कि वह यौ न समझे कि अध्यनकाल में जो उन्हें समय मिला है वह उनके लिए बहुत दिविकास का समय है बलकि यह समझे कि यह समय उनके भावी जीवन की निर्मान का समय है यौ कथान किसका है हमार पॉपसान है महत्मा गांदी, स्वामी विवेकानन, पंडिजवाला नहरों यह डॉक्टर राजिन परसाद तो 39 का जो राइट आंसर है वो है B, स्वामी विवेकानन का यह कथान है ठीक है? B, इसका राइट आंसर है Q40, 207 संगठन, WHO ने कोरोना वाइरस से समंदित बिमारी का नाम करन क्याता है, यह Q1 रिपीट हो गया तो यह आप वो पता है, COVID-19, ओके? चले, Q41 देख लेते हैं, इससे पहले हम Q41 करें, अगर आपने Q40, अगर आपने नोट कर लिए हैं और अभी तक भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो चैनल का उश्यर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दुस्तों के साथ भी शेयर करें Q41 देख लेते हैं, इसता अपना वर्स, मैं राष्टिय सिवय युजना कितनी चाज संक्या के साथ प्रारम की गें, तो ये कितनी थी, 40,000, 20 का राइट आंचर है Q42 नोबेल कोरोनावायरस के संक्रमन के कुछ हलके लक्षण क्या हो सकते हैं, बुखार, खांसी, सांस में तखली ये उप्रोक्त सबी, तो 42 का जो राइट आंचर हो है, डी, ये सारे लक्षण हो सकते हैं, ठीक है Q43 गंगा को कैन द्वारा राष्टिय नदी कब घुषित क्या गया था, जून 2008, सितंबर 2008, नॉम्बर 2008, दिजंबर 2008, काफी इंपोर्टेंट ग्षण है तो 43 का जो राइट आंचर हो है, C, नॉम्बर 2008 में Q44 निम्ली खित मैं से, जिपको अंदुर्ण का नित्रत्व किसने क्या था, तो हमार पा उप्सन है, तिलू राष्टेली, राधा भट, गौरा देवी या सरला देवी इसको ली करेंगे आप, ठीक है, इसको ली करेंगे, तो 44 का जो राइट आंचर है, वह है C, गौरा देवी ने चलिए, क्वेशन में 45 देख लेते हैं, क्वेशन में 45 है, उत्राखन में इस पर सगंगा अभियान कब सुरू किया गया था? तो आप्सन है में, 17. December 2009, 17. December 20 तो इसका जो राइट आंचर है, वो है A, 17. December 20 यारन्ए 17. December 2009 को शुरू किया गया था, कहां से शुरू किया गया था? ठीक है? उसमें मुख्य मंत्री कौन थे? डॉक्टर रबिस्पोग्राल ने संकते तो ये तीन चार क्वेशन इस पर बनते हैं आपके ठीक है क्वेशन माफ़ 46 बाय कैमिकल ऑक्षिजन डिमांड याने BOD प्रिक्षण किस प्रदुषण को मापने के लिए क्या जाता है तो य प्रदुषण जल प्रदुषण मिर्दा प्रदुषण या द्वैनी प्रदुषण तो 46 का जो राइट आंसर है वो है B जल प्रदुषण मापने के लिए क्या जाता है ठीक है आप नोट भी करते रहेंगे चलिए क्वेशन माफ 47 देख लेता है मैती अंदोलन का संबन्द है तो किस से है महला सुरक्षा ब्रिक्चारोपन विभास से या निर्माण से तो इसका जो राइट आंसर है वो है B ब्रिक्चारोपन से Q48 और ये आज की वीडियो का हमारा अंतिम प्रदुषण होने वाला है ठीक है तो विष्ववभनजिय जीवन कोस विष्वभन्य जीवकोस डवलोड एप द्वारा प्रतिक की रूप में किस पसु को लियागया हमारे पापशन है पांडा, सपीत भालू, चीता और हीरन तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए पांडा ठीक है इसका right answer A और इसका right answer B ब्रिक चरूपार तो dear resistant ये था हमारा आज के वीडियो I hope कि आपने सारे 48 questions note कि होगी अगर कोई question आपको नहीं आया या आपको आपकी दिमाग में कोई question है और आपको उसका answer नहीं मिला तो आप comment section बताएंगे आपने सारे 48 questions note कि और अभी तक भी channel को subscribe नहीं कि तो channel को subscribe करें वीडियो को like करें अपने दोस्तों के साथ भी share करेंगे आप आप का B और जो C certificate है आप उसकी अच्छे से तैरी कीजिए जिससे आपको वो मिले क्योंकि आप जानते हैं कि जो B और C certificate है वो आपके लिए कितना महत्व पून है तो मेरे आपके लिए बहुत बहुत सुब कामने आपको अश्यों पर रापत हो धन्यवाद